वो उसमें से मैंने लिया हुए है, तो first था उसके solution, ये था 2 sin 5 theta, किसी को इसमें कुछ doubt हो तो पूछ लिजेगा, तो it is cos 2 sin A, sin B, it is cos A minus B, A minus B, minus 2 theta, minus cos A plus B, so it is 12 theta, cos minus theta, cos theta होता है, क्योंकि 4th quadrant में cos positive होता है, cos 2 theta, minus cos 12 theta, तो ने वीडियो देखिए है तनिश्ट, क्यों, क्यों से समझाया जाए, cos 7 theta into cos into sin 5 theta, sin 5 theta, sin into cos है, आप किसी को भी, आप 2 cos से sin B या 2 sin A cos B कुछ भी लागा सकते हो, answer सेम आएगा, ठीक है, तो अगर 2 cos से sin B लागा है, so it is sin A plus B, B, so sin 12 theta, plus sin, sorry, minus sin A minus B, ठीक है, A minus B, it is 2 theta, क्या answer होगा, या अंसर होगा, या अंसर होगा, 2 cos 11 theta into cos 3 theta, कौन सा लागेगा, 2 cos A cos B, 2 cos A cos B is cos of A plus B, cos of A minus B, minus cos of A plus B, कर या बीचम प्लस आएगा, cos A minus B plus cos of A plus B, A plus B is 14 theta. then 2 sin 54 degree into sin 66 degree, 2 sin A sin B, 2 sin A sin B is, cos A minus B minus cos A plus B, cos A minus B, this minus this, it is minus of किता हो गया, minus 12 degree, minus cos A plus B, so it is 120 degree, ठीक है, ये तो cos 12 degree रह जाएगा, और 120 degree की value आप रख सकते हो, कैसे रखोगे, वो ही 180 या 90 कुछ ही मान लो, 180 minus 60, 180 minus theta किस quadrant में, second quadrant, pi minus theta, ठीक है, revise करिए, तो minus cos theta होगा, second quadrant में, और conversion नहीं होता, 180 पहे, so it is cos 60 degree, cos 60 degree 1 by 2 होता है, cos 12 degree plus 1 by 2, ठीक है, बाकी 5th question number 5 से लगे है, question number 10 तक, proof वाले question थे, तो आप जो पूछना हो, पूछ सकते हैं, 9th, 10th, 10th, मजे ले ले लो तुम, चलो, ठीक है, 7th देखते हैं पहले, question number 7, 7th prove that, prove करना है, sin A, sin A, sin A plus 2B, and minus sin B, sin B plus 2A, जो value ज्यादा bigger expression में हो, वहीं से शुरू करी है, इसमें शुरूआत कैसे हो सकती है, तू बच देखना आज, मैं चाहता था तुरको लिंक भी रही थी थी नहीं, मेरे पास तो है दोस्त, मैं देख लेता हूँ, एक मिट बच्यों, मैंने भूलता, मुझे ऐसा लगता है कि तेरे तेरा टाइम बहुत कीमती है, अब तुझे नहीं लग रहा तो मैं कुछ नहीं गड़ दकता, ऐसी डॉपर वैच में भी, उन्हें बच्चा आया, उसे ही बेजी थी, तुझे ही बेजी थी, वो भी कहता, नहीं सर मेरे पास नहीं आई, वें कैसे नहीं आई भाई, वो भी ऐसे बोला था, क्या ही थी, देख वो सबसे बहले क्या, 2 sin A sin B बनाते हैं, तो 2 का multiply, 2 का divide, यहाँ पर भी 2, यहाँ पर भी 2, ठीक है, तो 2 sin A sin B, इस कॉस A minus B, तो इस मिनस इस, इस 2, minus 2 B, minus कॉस A plus B, तो इस 2 A plus 2 B, क्या ही समाज में आ रहा है, मैं फामर लगा रहा हूं, 2 sin A sin B, 2 sin A sin B, it is कॉस A minus B, minus कॉस A plus B. 2 कॉस A कॉस B is कॉस A minus B plus कॉस A plus B. 2 sin A कॉस B, it is sin of A plus B plus sin of A minus B. तो इस इस, और minus, इस में भी वही, 2 sin A sin B लगेगा, तो कॉस of A minus B, it is minus 2 A, minus कॉस of A plus B, it is 2 B plus 2 A. अब आपको दिखना चाहिए, कि अगर मैं देखूँ, यह minus का है, ठीक है, और यह minus का मुल्टिप्लाइज में होगा, तो A plus का हो जाएगा, तो plus का, कॉस 2 A plus 2 B minus से cancel हो जाएगा, तो कॉस minus C, तो कॉस सीड़ा होता है, तो यह हो गया, कॉस 2 B minus कॉस 2 A, नाओ कॉस C minus कॉस D, क्या लिखा है, कॉस C plus कॉस D, क्या होता है, 2 कॉस C plus D by 2, कॉस C minus D by 2, और कॉस C minus कॉस D, जो की लागाना है, तो माइनस 2 sin C plus D by 2, into sin D minus C by 2, यह बताया था, अब अच्छों ऐसे इसमें यह भी कर सकते हो, यह minus, इसमें से अगर मैं minus निकालू, इसमें से minus कॉमन निकालू, तो, सॉरी, यह C minus D था, ठीक है, यह बाहर minus लागाना भूल जाते हैं अपन लोग, तो कभी ऐसा हो सकता है, क्या आप इसमें से minus निकाल दो, sin minus theta क्या होता है, minus sin theta, इसको मैं ऐसे लिख लेता हूँ, sin minus of D minus C by 2, लिख सकता हूँ न, C minus D में minus कॉमन निकाल लिया, तो sin minus theta, 4th कॉर्ण में sin क्या होगा, negative, तो minus बाहर ले सकते हैं, तो वो जो minus बाहर आएगा, मैं भी ऐसे याद लखता हूँ, मुझे भी minus लगाना याद नहीं रहता, मैं भी उल्टे याद लखता हूँ, तो मारी मर्जी है, तो cos C minus cos D, 2 sin, बिना इसके बोल रहा हूँ, ठीक है, अरे, ये sin minus theta, minus sin theta हुगा न, तो ये जो minus बाहर आएगा, रहा हूँ, minus minus plus कर देगा, अरे, लणके, C plus D by 2, इसको मैं नैसे लखा, अब इसको ऐसे लिखूँँगा न, minus sin D minus C by 2, लिखूँँगा नहीं, तो ये minus minus plus रहा हूँगा, अरे, फामुले याद किया के नहीं तुने, फामुले देख पहले जो लिख पाया है, ऐसे ही उठा है बिटा, ज्यादा पढ़ो या कम पढ़ो, दोनों में सेम इस्ति दिये, cos C minus cos D, 2 sin C plus D by 2, तो 2B plus 2A by 2, into sin क्या बोला, अगर या तो minus बाहर लगा हूँ, इस से, और minus बाहर नहीं लगा रहा है, तो उल्टा लिखो, तो D minus C हो जाएगा, तो D minus C is 2A minus 2B by 2, 2 से 2 कढ़ जाएगा, इस sin of A plus D, into sin of A minus D, देख लें, बहुत लफ़ला है, लेकिन कुछ नहीं कर सकते है, फामुले तो याद कर नहीं है, अरे, ट्वेल्थ वाले कई बच्चे, इलेवन्थ में आगे तुम लो, कई बार कई बच्चे ऐसा पूछते है, कि सर, हम ऐसा पढ़े क्यों हो रहा है, क्यों सांसें ले रहे हैं, कपड़े क्यों पहन रहे हैं, पैदल क्यों चल रहे हैं, गुटने के बल क्यों नहीं चल रहे हैं, हिंदी क्यों बोल रहे हैं, एंग्लिश क्यों बोल रहे हैं, डॉग वाली लेंग्वेज क्यों नहीं बोलते हैं, यह हैं पैसिक नोंज सवाल सकते हैं से हैं नहीं कुछुस फिर चूहलेके हैं सबस्षा इसे हुगा है TWO जब आपका हो जाएगा और आपको 15-20 दिन जाने के लिए होंगे काउंसलिंग मतलब काउंसलिंग हो चुकी होगी आपका किसी ID में हो गया होगा अची रेंग बनी होगी तो बगवान कर ऐसा हो और आपका सब्सक्राइब करना है और आज एक तारीक है तो एक तारीक से बीस तारीक तक इतने लोगों के फोन और मिलने आएंगे लोग कि वही मुझे भूल नहीं जाए यह क्योंकि मैं इसके नाम से बहुत सारी पड़्चियां फाड़ने वाला हूं तुम्हारे पड़ोसी जिनने तुमने कभी देखा नहीं वो भी तुम्हारे घर देखेंगे बहुत सारे पूरा माहौल चेंज होगा अचानक से तो आपको पता लगएगा कि आपने क्या कर दिया हां इसका उल्टा भी होगा अगर आप मकारी कर रहे हो कुछ नहीं कर रहे ह तो क्या वधा है कि बच्चा नॉर्मल इंजिनिंग कॉलेज में दाखिला ले देता है फिर उसके बिचारे पेरेंट्स जो है वो कंबंसेट करते हैं कि एक्शुली क्या है उसका मनी नहीं था शुरू से इंजिनिंग का वो तो मैंने जबरस्ती की थी वो तो एंबीए करना इसा होता रहेगा मतलब विचारे पीरेंट्स ढखाते रहेंगे और ढाकते रहेंगे ऐसा करना ही क्यों है इस बेरी सिंपल कि आपको सब कुछ पता है मतलब मैं आपको सब कुछ पता रहे हूंगा मैं आपसे बोल रहा हूं जितने फॉर्मले-based question है जो फॉर्मले है फॉर् इसके बस इस चेप्टर में sequence and series में और quadratic में तीन चेप्टर निकले हैं तीसरा चेप्टर चल रहा है इन तीनों चेप्टर में यही करना है जैसी हम coordinate इसके बाद हम coordinate geometry पाएंगे इसके बाद बढ़ेंगे इसके बाद हमومने कोई limit नहीं है जोब दम से बढ़ना है में कम से कम 20 से 25 परसें रखता है वैटेज जेही मैं उसे नीं चोड़ सकते मैं पूरा बढ़ा दूँ उसमें कोश्चने बढ़ जाएंगे तुम देखो एंस CPV में भी आट-टस कॉश्चन उसमें 20-30-30 questions रहेंगे, वो भी बढ़ जाएंगे, वो खतम करने के बाद आप से कहूंगा सामने book रखी है, जिसकी दम है लगाओ, और जो पूछना है पूछो, तुम रात को लगा रहे हो, दस बजे message करते हो मुझे WhatsApp पे, कि सर ये वाला question नहीं मैं जब मैं सुबह जल्ली उ जनवरी में, मतलब 11th में ही होगे तुम, जनवरी में पेपर होगा, ये मेंस का अगली साल, उसमें जो 11th का पूरा portion आएगा, उसमें geometry का question का अलग से booklet बना के मैं तुम से test लूँगा, और तुम देखोगे, अगर तुमने इमानदारी से पढ़ा होगा, तुम से सब बन रह होगा, तुम्हारा confidence level ही अलग होगा, कि हाँ भई, 5 question इसके, 4-5 question coordinate के, और 1 question quadratic का, 1 sequence का, और 1 binomial का, और एका trigonometry का आगया होगा, तो आप से 25 में से 8-10 question, 8-9 question निकल रहे होंगे, ठीक है, और अगर इतने निकल रहे हैं और आपने calculus में इतने ही और बना लिये, chapter, तो आप सम 18 question इस class में बेटा हुआ हर बच्चा बना लेता है, और ये बहुत बड़ा काम है, ठीक है, मतलब अगर आप 60% ला रहे हैं, जेई मेंस में, और 60% अगर आप advance तक महुच गए, 60% advance मतलब करीबन 800 के अंदर rank होती है, 60% में, 800 के अंदर rank होती है, इस सा अभी result आया है, ठीक है संडे को, तो मेरा एक बच्चा student है लक्ष करके, उसने 546 rank मारी है, अब सब online ही थे उस समय, offline में कोई बच्चा नहीं है मेरे पास, वो अर्याना का बच्चा है, एक अनिमेश है दिली का student है, वो 1104 rank पर आया, एक गौलियर का बच्चा है, अजय थिरपाटी करके कुछ नाम रहा हो, और एक बच्ची है सौमया तिवारी, वो है राहपूर की, वो उसकी कुछ 6000 rank बनी है, लेकिन उसकी जो girls category है उसमें बहुत अच्छी rank है, girls category में फायदा है, मतलब तुम्हारा लड़कों का radiation नहीं मारा जा रहा है, girls category is different from radiation, उसमें उनको नुक्सान भी है, girls को उसमे फायदे भी है और नुक्सान भी है, पहले वही बरी जाती है, मान लो कोई general category की लड़की है, और वो चाहती है, उसकी नंबर अच्छे आया है, वो चाहती है मुझे general category में ही nominate किया जाए, लेकिन पहले उसे special category में nominate किया जाएगा, और मान लीजिए किसी बच्ची के marks average है, और वो चाहती है कि वो फायदा उठा ले किसका special category का, तो अगर special category की 20 सेटे हैं जैसे मान लीजिए, और 20 सीटें फिल हो गई, तो वो अब general category में है, उसे special category का फायदा नहीं मिलेगा, तो इस तरह से अब है, अब ratio बहुत कम है, बहुत, मतलब 100 बच्चों में, आप class में बे लड़कियां नहीं होती है, 4-5 लड़कियां होती है, तो उसको उसको बढ़ाने के लिए, equal करने के लिए वो चीज की जा रही है, मगर अभी भी बहुत मुश्किल है, ratio देख रहे हो ना अभी, 3 लड़कियां है, इतने साज लड़कियां है, अगले साल 12 में तुम और देख प्लस साइने इंटू साइने प्लस कॉस थ्री ए माइनस कॉस ए इंटू कॉस ए, इक्वल टू कह रहा है, 0 है, प्रूफ करना है, ठीक है, कई तरीके से कर सकते हैं वैसे तो, लेकिन क्या करें शुरूआ पताओ, इसमें, क्या, साइने का मल्टिप्लाय कर लें, ठीक है, बच साइन, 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 साइन b plus d by 2 3a plus a by 2 into sin b minus c by 2 a minus 2a by 2 or into cos a, तो यह कितना हो गया, 2 sin, it is 2a, 2a by 2, it is cos a into sin a, और यह कितना हो गया, plus 2 sin 2a, और यह कितना हो जाएगा, बच्यों, minus a हो जाएगा, sin of minus a तो minus बाहर लिख कर देंगे, तो यहाँ पर minus आ जाएगा, into sin a, और into cos a, मेरे क्यालते चैंसल हो रहा है नौना same है, so it will be 0, this will be cancel out, so it is 0, यह हुआ 8th, हाँ बच्यों, यह d minus c हुआ न, d minus c by 2, तो minus 2a by 2, तो 2 2 कर गया, sin minus theta, minus sin theta होता है, पूर्थ कोटन है, तो minus बाहर आगया, ठीक है, अरे यह छोटी होटी होटी है, तो होती है, अच्छा, कोई बात नहीं बढ़ा, बनाते रहना तो सब सही हो जाएगा, तो यह तो शुरू आए, 2 sin b minus c, cos c, sin b minus 2c, ठीक है, यह से प्रूब करना है, sin a by sin b, तिक्नोमेंट्री के लेक्च्छर ऐसी चलेंगे, calculation ज्यादा, question ज्यादा solve करेंगे हम लोग, हाँ बढ़ी, क्या, कोई बता है, क्या शुरू करें इसमें, कैसे शुरू करेंगे, LHS में, फार्मूला देखो, यह तो कुछ नहीं हो सकता इसका, लेकिन यह हो रहा है, 2 sin a cos b, इसको a बोलो, इसको b बोलो, तो 2 sin a cos b, लिखा हुआ है, 2 sin a cos b, यह होगा, 2 sin a cos b, sin of a plus b, तो इस a, है न, plus sin a minus b, this minus this, it is a minus 2c, और minus a minus 2c, कैंजल हो रहा है, यह मग्या होगा अगिज़, अगें, 2 sin a cos b, अब इसको a मानो, इसको b मानो, साइन, a plus b, it is b, और plus sin a minus, this minus this, it is b minus 2c, अब इसको b, it is also cancel out with sin of b minus 2c, तो इसको, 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 अब इसको, इसको, साइन, इसको, simple-simple-simple से question है, केवल फामोया लगाने के लिए, ही जोड दिया गया है, हाँ, last वाला भी देख लेते हैं, तेंथ साइन ए साइन टू ए प्लस साइन थ्री ए साइन सिक्स ए बला इतने कुश्चन अगर तुम कर लेते 10 तक भी तो तुम आदे फामूले तो याद होई जाते है इतनी बार यूज हो गया है साइन फोरे साइन थर्टीने वाई साइन ए पॉस्टुए साइन थ्री ए पॉस्टुए तो क्या होगा अभी अपन हर बार हर बार कुश्चन फॉर्मूले जादा बढ़ते आएंगे फिर आपको दिक्कत होने लगे ही कि हम इससे बंते नहीं है या याद नहीं हो रहा है हएंज तर्टीने इक्वदीड प्रूफ करना है तैन नाई कि बात की बात है सब से पहले क्या करें शरूऄब कैसे करें टू का मृल्टीप्लाई डिवाइट तो टू का उपर मृल्टिप्लाई किया टू का नीचे मृल्टirie दिया उपर तीनवा लगाना है कौन सा फामुला 2 sin A sin B 2 sin A sin B 2 sin A sin B is cos of A minus B इधर देखे लो सब लोग 2 sin A sin B is cos A minus B minus cos A plus B मैं लोगा इसमें कोई logic logic कुछ नहीं है केवल फामुला है आपको फामुला देखके फामुला लगाना है अभी याद कर सकते हैं तो करते हैं आणा 2 sin A cos B direct लिख रहा हूं cos A minus B minus cos A plus B cos A minus B minus cos A plus B cos A minus B this minus this it is 9 A minus 9 A minus cos A plus B it is 17 A 2 sin A cos B 2 sin A cos B sin A plus B sin A minus B sin A plus B plus sin A minus B sin A plus B plus sin A minus B sin A plus B plus sin A minus B minus 9 अब देखो cos minus theta cos theta होता है fourth coordinate और sin minus theta minus sin theta होता है तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा cos A minus cos 3A plus ये भी cos 3A minus cos 9A फिर ये cos 9A हो जाएगा minus cos 17A भोल अपोन बच्चों sin 3A minus sin A sin minus theta fourth coordinate है ना fourth coordinate sin negative 10 लिखावा था तो वो भी minus 2 होता है plus sin 9A minus sin 3A plus sin 17A minus sin 9A cancellation दिख रहा है ये 3A से 3A 9A से 9A 3A से 3A and 9A से 9 ये कोई लिख रहा है क्या किसी को लिखना है पड़ा दू अब क्या करेंगे इसके बाद तो बता रहा है क्या बचा it is cos A minus cos 17A upon sin negative में है तो उसे ले लो sin 17A minus sin A now in numerator we will use cos C minus cos D cos C याँ पर लिखा था ये लिखा है cos C minus cos D और नीचे यूज करेंगे sin C minus sin D ठीक है तो cos C minus cos D is 2 sin C plus D by 2 into sin D minus C minus नहीं लगा है न उल्टा D minus C तो 17A minus A by 2 by sin C minus sin D 2 sin दोनो sin के बीच में जो sin आता है वो sin को मिलता है 17A minus A by 2 into cos 17A plus A by 2 कुछ cancel cancel दिख रहा है क्या उपर आ गया sin 9A sin 8A upon में आ गया sin 8A cos 9A sin by cos is 10 10 9 hence proof कुछ नहीं केवल formula लगाना है और कुछ नहीं चा रहा है आप से question number इक है जिसको लिखना हो लिख ले हम लोग मैं आपको type 1 दिया था type 2 को भी बेजूँगा मैं अब type 1 में आप कहां तक कर सकते हैं ऐसे 1 CPP 1 question number 13 ऐसा लिखा है sine square 5 degree sine square 10 degree sine square 15 degree ऐसे अगर हम चलते जाएं सबसे last में लिखा है sine square 90 degree उससे पहले कित्ता होगा sine square 85 होगा वही 55 का difference है उससे पहले 80 होगा और उसके भी पहले एक बाद लिख लेते हैं 75 होगा ठीक है यह सखाया था कभी बच्पन में theta 1 plus theta 2 अगर pi by 2 है 90 degree तो sine theta 1 क्या होता था कुछ याद है cos theta 2 होता था यह मैंने लिख़ाया है दो केस बताया थे theta 1 plus theta 2 अगर pi होता है 180 degree तो sine theta 1 बरावर होता है sine theta 2 के और cos theta 1 equal to minus cos theta 2 होता है जबकि theta 1 plus theta 2 अगर 90 degree होता है तो sine theta 1 बरावर होता है cos theta 2 के साथ में यह बोला था कि बड़े एंगल को छोटे मों convert करना है तो दिख रहा है क्या एंगल 85 and 5 एंगल का सम किता है 90 तो बड़े को छोटे मों convert कर लो मतलब मैं sine square 5 degree को ले लूंगा cos square 5 degree के साथ जो की 1 हो जाएगा plus इसको ले लेंगे तो यह हो गया sine square 10 plus cos square 10 ठीक है ऐसे pair बनता जाएगा अब सुनना ज़रा यहां से लेगे यहां तक कितनी number of terms है ऐसे pair बना रहे हैं अपन first का last मतलब इसको छोड़ दें इसको छोड़ दो यह तो 1 है हो गया first last second second last third third last ऐसे करके pair बना रहे है और दोनों का pair का sum कितना आ रहा है 1 तो कितने pair बनेंगे उसके लिए ज़रूरी है हमें पताओ कितनी number of terms होंगी तो सुनो कुछ नहीं 5 से 45 85 तक AP चल रही है एंगल में AP चले number of terms निकाल सकते हैं last term कितनी है 85 तो 85 degree equal to last term AP AP के एने term last term equal to first term plus n minus 1 into common difference is 5 तो यह 5 subtract हो गया तो यह 80 हो गया 5 डिवाइट कर देंगे तो कितना हो गया 12 हो गया नहीं यह 16 हो गया n equal to हो गया 17 term मतलब यहां से लेके और यहां तक 17 term है तो जो pair बनाएंगे middle term बचेगी एक term बचेगी ना 17 है तो वो middle term कौन सी बचेगी तो कभी भी किसी AP की last term बता है first term बता है middle term निकालनी है तो first plus last divide by 2 ठीक है तो 5 degree plus 85 degree divide by 2 किता हो गया 45 degree वो बीचें बचेगा ठीक है तो उससे पहले कौन सा आ रहा होगा sin 40 degree ठीक है sin square 40 degree और इधर आ रहा होगा sin square 50 degree उससे sin square 50 degree अब क्योंकि दोनों का एंगल का sum 90 है तो इससे हम लिख देंगे cos square 40 degree if theta 1 plus theta 2 90 degree then sin theta 1 equal to cos theta 2 तो ये दोनों भी बन हो जाएंगे और आखरी में क्या बच जाएगा sin square 45 degree जो middle term थी और एक पहले से लिखा हुआ है कौन सा sin square 9 मैं दोबारा ये समझाता हूँ theta 1 plus theta 2 अगर 90 होता है तो sin theta 1 बरावर होता है cos theta 2 के मतलब इसको मैं cos theta cos 5 degree लिख सकता था theta 1 plus theta 2 अगर 90 है और नमरों terms का तो peer बनेगा नहीं इसका मतलब middle term बचेगी तो middle term निकालने के लिए first term plus last term divide by 2 यह हो गया 45 degree तो sin square 45 degree middle term थी उसके अलावा कितनी term बचेगी 16 तो peer कितने बनेंगे 16 term के peer बनाएंगे 8 हर एक की value कितनी होगी 1 तो 1 1 1 कितनी बार 8 बार तो यह हो गया 8 plus क्या बचा sin 45 degree कितना होता है 1 by root 2 उसका square 1 by 2 और sin 90 कितना है 1 so it is 9.5 answer तो third quadrant में निकालते है cos theta कितना दिया है minus 1 by 2 ठीक है और theta की value है pi से 3 pi by 2 ठीक है pi से 3 pi by 2 मतलब third quadrant ठीक है third quadrant cos negative है अब हमें क्या चीए हमें निकालना है 4 tan square theta minus pi cosac square theta ठीक है हमारे पास बैसे दो तरीके है मैं दो आप तरीके बताता हूँ tan और cosac निकाल लो कैसे निकलेगा tan theta अगर यह 1 by 2 है यह है base और यह है hyperdaneous तो perpendicular निकाल लेते है परपेंडिकल है क्या होगा root under hypotenia square minus base square hypotenia से 4 minus 1 root 3 तो 10 theta क्या होता है perpendicular upon base पता है ना P by B 10th class में था तो P P किता है रूट 3 और B है 1 तो A लिख देते हैं और 7 में minus sign लगेगा क्यों लगेगा अच्छा third quadrant है ना प्लस रहेगा 3rd quadrant में 10 positive होता है 3rd quadrant है 180 से 270 ठीक है तो theta जो है 3rd quadrant में तो 10 theta 3rd quadrant का part है उसका घर है तो वहाँ पर वो positive होगा फिर cosec cosec theta क्या होता है hypotenia से पहुंद परपेंडिकुलर तो hypotenia से हमारे पास 2 और परपेंडिकुलर आया है root 3 और इसमें minus sign लगेगा क्यों लगेगा क्योंकि 3rd quadrant में sine और cosec क्या होता है negative दोन अगी value डाल दी तो इतना हो गया 4 into root 3 square minus 3 into minus 2 by root 3 का whole square so it is 12 और ये 3 से 3 कड़ी आएगा minus 2 का square 4 हो गया answer is 8 तो ये तरीका था और एक और तरीका था क्या पूरे को कॉस में इक अनवर्ट कर लेते 4 sin 10 square theta क्या होगा या उससे निकालो identity है sec square theta equal to होता है न 1 plus 10 square theta so 10 square theta क्या होगा sec square theta minus 1 और minus 3 ये होता है 1 by sin square so sin square होगा 1 minus cos square theta दोना value डाल दो sec क्या होगा cos का उल्टा तो minus 2 square minus 1 minus 3 by 1 minus 1 by 2 square call कर लेते हैं इससे भी आजाएगा हाँ वो भी कर सकते हैं इसने theta की value निकाल ली 120 नहीं 120 का 240 240 आया हाँ ठीक है कैसे भी जैसा आपको सोहज में आया वैसा बना है यह बोल रहा है कि मैंने theta की value निकालना थीए दोग थीटा की value कैसे निकालेंगे समय ना कभी तुम्हें किसी की value आप 0 से 2 pi के बीच में निकालनी है उल्टा चलना है cos theta था सब लोग ध्यान से सुने minus 1 by 2 सब लोग please board पर देखें यह 0 था यह pi by 2 यह 90 डिग्री था pi की एगा 180 डिग्री रखें तो आजाएगा 90 डिग्री यह pi मतलब 180 डिग्री यह 3 pi by 2 मतलब 270 डिग्री हो है यहाँ पर हम value निकाल रहे हैं तो convert नहीं कर रहा है cos को sign में 10 को quarter में बस value निकाल रहे हैं मतलब cos की value निकाल लिए हैं तो cos ही रख रहे हैं तो यहाँ पर हम बोलेंगे alpha यहाँ पर 2 होते थे pi minus alpha होता था या pi by 2 plus alpha होता था कुछ याद है अरे सिखा हमने ठीक है यहाँ पर pi by 2 minus होता है यहाँ पर pi by 2 plus होता है लेकिन pi by 2 नहीं लेंगे क्योंकि उसमें convert हो जाता है हमें cos theta को sign में थोड़ी convert करना है हमें तो theta निकालना है तो pi minus alpha यहाँ पर क्या होगा pi plus alpha यह नहीं ले सकते हैं convert हो जाता है इदा 2 pi तो 2 pi minus alpha अब खास बात यह है कि इन चारो cases में alpha जो है वो first quadrant का angle है वही यूज हो रहा है alpha जो है वो first quadrant का angle है और first quadrant में सारी quantity क्या होती है positive होती है तो पहले क्या करो इसका sign मत देखो sign हम बाद में देख लेंगे किये वहल इसका magnitude देखो और उससे alpha निकाल लो first quadrant में 1 by 2 cos की value 1 by 2 का होती थी 60 degree पर cos 60 degree 1 by 2 होता है 60 degree मतलब pi by 3 मैंने लिखवा है 60 degree मतलब pi by 3 तो हम कहेंगे alpha आ गया है क्या pi by 3 या 60 degree अब माइनस sign देखो पहले magnitude निकाल लिया alpha निकाल लिया अब जिस quadrant में चीए उसमें निकाल लेंगे answer तो माइनस sign लगा है cos minus कव यहाँ पर सारे positive यहाँ पर sin positive यहाँ पर 10 positive और यहाँ पर cos positive हमें चाहिए negative cos negative कहा है cos यहाँ पर सारे positive है यहाँ पर cos positive है तो इन दोनों में negative है तो answer होगा theta कित्ता होगा pi minus alpha alpha मतलब pi by 3 and या फिर pi plus pi by 3 यह दोनों answer सही होगे ठीक है तो यह कित्ता होगया अगर आप degree में लिखो तो 180 minus 60 120 और 180 plus 60 240 हमें दिया था किस quadrant में third quadrant में इसलिए हमें third quadrant का लिया pi plus तो यह बच्चा यह बुल ला था कि मैंने पहले angle निकाल दिया और उसके बाद failure रग दी है ना यह किया तो किसी का भी angle बताओ अच्छा है यह स्थीगा है यह बहुत काम की चीज है लिख लेना ठीक है theory part है मालो sin theta equal to minus 1 by root 2 तो theta क्या होगा सबसे बहुत क्या करो 1 by root 2 कब होता है first quadrant में 45 degree क्यादा ही degree हो गया alpha की value आगई 45 degree तो तो अब sin negative का होगा first or second में positive होता है third or fourth में answer क्या होगा pi plus theta की value होगी pi मतलब 180 plus alpha is 45 pi या फिर 2 pi मतलब 360 minus 45 ये theta की value है क्या मग रहा है ठीक है तो कभी कोई भी आपको angle निकालना है कुछ भी आप बना सकते हैं ये जरूर लिख लीजेए अब बात निकली है तो थोड़ा सा लिख लेते हैं इसमें एक formula और दो formula और बज़ गए sin a by 2 इस तरह का आएगा मतलब a की angle के multiple और some multiple वाले आएगे लेकिन इसके दो formula बचे कौन से अगर हम इन दोनों को product कर दें ठीक है तो ये a plus b और a minus b तो दोनों को product होगा तो a square minus b square का formula बनेगा ठीक है मतलब अगर मैं ऐसा लिख दूँ अभी आप लोग मत लिखिएगा sin a plus b into sin a minus b तो ये a square minus b square मतलब sin square a into cos square b minus cos square a into sin square b ये ऐसा बनता है अब क्या करते है ये समाझ जा रहा है कैसा हुआ सबको ठीक है ये पूरे को a मान लो ये पूरे को b मान लो तो a plus b into a minus b तो इस a square minus b square अब अब अगर पूरे को sin में convert करना हो तो मैं इसको लिख दूँगा क्या 1 minus sin square b अरे होता था ना बच्पन में sin square a plus cos square b equal to 1 होता था ठीक है minus इसको लिख देंगे 1 minus sin square a into sin square b जब आप product करोगे तो ये बन रहा है sin square a minus sin square a into sin square b और यहाँ पर क्या बन रहा है ये minus के साथ ये आएगा तो minus sin square b और minus minus plus sin square a into sin square b so that will be cancelled out and finally what we get we get sin square a minus sin square b this is sin a plus b into sin a minus ऐसे आया है अब आपको derivation लिखने जरूर अतनी है कोई use नहीं बारा हो गए ये 13 number का formula था इसी तरह से अगर cos को किया जाए तो मैं direct लिख रहा हूं formula cos a plus b into cos a minus b it is cos square a minus sin square b होता है चमग रहा है मुझे आज भी याद है मैंने ये सब derivation बगरा बताया था तब मैं बंसल में पढ़ा रहा था एक बच्ची ने मुझसे कहा के सब बकवास आपने इतनी सब क्यों किया आपको सर आपको calculation दिखी नहीं डॉपर वैची बच्ची थी बंचा क्लास्स कोटा में के सर आपको दिखी नहीं आपको calculation मैंने ओसकता है भी इससे कुछ दिख रहा हो ऐसा जो क्योंकि हाल तुअ है आप में बलकुछ सही के रही है यह लगगी है यह जीनियास है ऐसा कुछ नहीं होता है ठीक है साइन प्लदस जी का फार्मुला होता है ब्रेकक दो बना नहीं करना है ठीक है इस अर्एंगल ठीक है उसकी अपनी perfect value है जो sign को मिलती है, bracket open नहीं होता है इसमें, ठीक है ऐसा कुछ मत कीजेगा आप, अरे एक से एक दुरंदर है, ln में ऐसा हुआ, आपको भी doubt होगा, वो doubt genuine था, लेकिन उसने फिर कुछ और इस तरह का पूछा, कि sin inverse x को 1 by sin x क्यों नहीं लगते, sin inverse x is an inverse function, inverse trigonometric function अब हम पढ़ेंगे आगे, ये ये नहीं होता है, ये जो है, ये होता है, तो मैंने उसे समझा दिया, ठीक है, उसने एक ऐसी सवाल किया, कि सर, जब sin x का graph ऐसा बनता है, तो sin inverse का graph, इसका graph, जो है, इसका graph कैसे बनाएंगे, कॉसेक का graph ऐसा क्यों बन जाता है, कॉसेक का graph कुछ ऐसा बनता है, ंँद के हम सीखंगे कैसे बनता है ठीका है ये को सैगा ग्राफ है पोसने का जब साइन World इसको लिख सकते ना आपने को से को वन बाइ साइन लिखा तो साइन का गराब ऐसे है तो को से का गराब ऐसे चेंज क्यों हो गया तो पर कैसे बना चाहिए था तो चाहिए क्यों गरा यह निए जब साइनेक्स यह है तो ग्राफ जो है यह साइनेक्स का है तो यह वन बाइ साइनेक्स ग्राफ क्यों नहीं हो सकता तो मैंने बिटा मेरे अंदर की नोलेज ही नहीं हो चीए कि मैं तिरे को एची एक्ष्लेइन कर पाऊं इट साल्जेब्रा एंड इड़ जोमेट्री ठीक है उसने बहुत खतरनाक संगम किया था इसका तो उसको नमने आज भी थीक है मैं मैं जागिन वड़ा रहा किसी लड़की का ठीक है कोई दिल से मर लगाना ठीक है ठीक है नाव हम बात करते हैं को गलतीपल ङंड सब मल्टीपल फार्मुला है मल्टीपल एंड प्मलटीपल मतलब यह जो पाऊमुले पढ़ लाएं यह एंडिंग्र को चल्ब प होती है महलं इसके लावा और कुछ नहिंग बाने करेंगे रिश्तिकर ए हैं विभीनृ 15 नमबर Sine 2A का फार्मुला यह Multiple कहलाता है ठीक है? पड़ा आएगया? Physics में? Sine 2A Sine 2A क्या किया? Sine A plus B में B की जगे A रख दिया तो यह भी A हो गया Sine A कौँसे? Plus Sine A कौँसे? तो दो बार Sine A कौँसे? So it is 2 Sine A कौँसे हैं अब यह फॉर्मुला पहले और और रुको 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 रुकू रुको कि हां ने प्लस दिल्टी मांता हुआ अस्व डlak वम पशया हूंपे पने प्लस ब्लस ब क्ne अचिंग दैरेक मैं लिखुछ b है तो 10 a plus 10 b upon 1 minus 10 a into 10 b. अगर उपर plus लगा है तो उपर plus होगा, नीचे minus होगा. अगर उपर minus लगा है तो उपर b minus आएगा नीचे है, plus आएगा. 16 number 10 a minus b. It is 10 a minus 10 b upon 1 plus 10 a. ये कैसे बना है? वो मैं समझा जता हूँ. जैसे 10 a plus b था बच्छों. आपको पता है, बच्छपन से आपने बढ़ा है, 10 a, 10 theta क्या होता है? sin theta by cos theta. It is sin a plus b by cos a plus b. ये derivation मत लिखिएगा, बस समझने के लिए, enjoy करें से. sin a plus b का formal लगा है. कितना होगया? sin a cos b plus cos a sin b. and upon cos a plus b का cos a cos b minus sin a sin b. ये सब को समझने आ रहा होगा? ठीक है? अब इसी में हमने क्या किया? इसमें हमने डिवाइट किया, क्योंकि हमें 10 बनाना है. 10 a plus, ये यहां तक समझने आ रहा है? ठीक है? sin a plus b का पहला formula, cos a plus b का तीसरा number का formula हमने ये लगा दिया है. now, अब क्योंकि मुझे 10 बनाना था, मुझे 10 का 10 चीए था, तो cos a cos b का ऊपर नीचे डिवाइट कर दिया है. cos a cos b, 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 cos a cos b. तो ये cos b कड़ गया, तो sin a by cos a 10 a. ये cos a कड़ गया, तो ये b था, ओ, sorry, this is b. तो sin b by cos b, 10 b. ये बाई पूरे ही कड़ गया. तो ये बन हो गया. और ये sin a by cos a 10 a, और sin b by cos b 10 b. इस तरह से फामूला बना है. और फिर b की जगे माइनस भी रख दिया होगा, तो ये आ गया है. क्योंकि b की जगे आप माइनस भी रख ओगे, 10 माइनस थीटा, माइनस 10 थीटा, और 10 माइनस थीटा, किस कौरण में है? पौर्थ, पौर्थ कौरण में 10, निगेटिव, तो माइनस भार है. यहाँ पर ये भी 10 माइनस भी होगा, माइनस भार है, तो प्लस हो गया. इंटर्चिंज हो गया. यह मैंने इसलिए बताया कि क्योंकि साइन 2A से पहले 10 2A पढ़ाया जाता है. तो मैं इसको भी लिखूँगा बस, इसके अगले में लिख दूँगा, समझाने के लिए आप लिखा रहें दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है. 16 होगा 17 नमबर, पहले 10 2A पढ़ाया जाता है. क्योंकि 10 2A का एक ही फार्मुला होता है, जबकि साइन 2A के दो फार्मुले होता है. ठीक है? 10 C अरे 36 सो फार्मुले हो सकते हैं, वो ही याद करते हैं जिनका काम पढ़ता है. 10 2A होता है, बना सकते हैं अपन. 10 2A कैसे आया? B की जगे यहाँ पर? A. तो यह 10 A प्लस 10 A, 2 10 A और 10 A इंटो 10 A, 10 square A. So, it is 2 10 A by 1 minus 10 square A. ठीक है? Now, this is perpendicular upon base. This is perpendicular and this is base. अगर तुम बहुत बढ़िया वाली मेनद करोगे और hypotenious निकालोगे, तो hypotenious आ जाएगा 1 plus 10 square A. लोग समधार होगा, करके दिखना उससे, ठीक है? सब मैं थोड़ी बताऊंगा. यह perpendicular और यह base. hypotenious square करना, perpendicular square plus base square. solve करना, उससे perfect square बनाएगा, 1 plus 10 square A का whole square. तो root लगा देंगे, तो यह आ जाएगा. इससे क्या फायदा? अब sin 2 A बना रहा हूँ. sin 2 A तुमने देखी लिया एक तो. कौन सा? B की जगह A, तो sin A कौस A, sin A कौस A, it is 2 sin A कौस A. और A किससे आया है? इससे, 10 2 A से. अगर 10 2 A यह है, पर्पेंडिकुल अपॉन बेस, तो sin 2 A क्या होगा? पर्पेंडिकुल अपॉन हाइपोडिनियस, तो पर्पेंडिकुलर रहा 2 10 A और हाइपोडिनियस आया है, 1 plus 10 square A. कमकर आएगया? थाद़ थादा आ रहा है? पस देखना से लिगा भी है? डियने चेंज कर दी, टिक्नोमेट्री, इतना इतनी बार देएगी. 19, cos 2 A, cos 2 A, तासे लाए cos 2 A, B की जगे A, तो कितना हो गया, cos A into cos A, cos square A and sin A into sin A, sin square A, so it is cos square A minus sin square A, ठीक है? अब इससे एक और formula बनेगा? या, अगर, cos square A को लिख दू, 1 minus sin square A, तो 10th class वाली identity, cos square A होता है, 1 minus sin square A, तो एक और formula, 1 minus 2 sin square A, एक और formula, अगर sin square A को लिख दू, 1 minus cos square A, तो यह गर 2 cos square A minus 1, एक और formula, कौनसा? इसससे आएगा? 10 to A से, क्या होता है, base upon, hybridineus, तो base किता है यह, तो 1 minus 10 square A, by hybridineus, 1 plus 10 square A, तो दिर आप 4 formula of cos 2 A, it is cos square A minus sin square A, 2 cos square A minus 1, 1 minus 2 sin square A, and 1 minus 10 square A upon, 1 plus 10 square A, ठीक है? कॉशन मगरे आपन कर लेंगे, इस पर वह अलग चीज है, इसी पर है, अपन इस से आगे, वेज़े हैं, अभी sin 3 है, cos 3 है और 10 3 है और बचा, ठीक है? और कुछ, टिग्नोमेंट्रिक values बची हैं, जये sin 15 degree की value है, cos 15 degree, कुछ-कुछ special value है, जिनका use होता है, उन values को देखना है, वो सब अपन next lecture में रखेंगे, ठीक है? मैं अभी थोड़ा सा इसका ही बता रहा हूं, कि इनका use होता है, किसी और वे से, वो समझा रहा हूं, और फिर question कर रहा है अपन, ठीक है? जैसे अगर आपको, इस तरफ से पढ़ रहा है थो ये multiple से sub-multiple में जा रहा है, sub-multiple मěला हाफ हो रहा है, ठीक है? multiple से sub-multiple, अगर आप इधर से पढ़ होते हि कई बार क्या होता है, अगर आपको sin 2a पता है, क्या मैं एक हूँ तो गलत होगा, कि साइन एक्वल टू होगा 2 साइन एवाई 2 पॉसे भाई 2 तो मगरा है कि इस ट्रू अगर 2 जो है वो ए में जाता है तो ए जो है वो एवाई 2 में जाएगा ठीक है अगर साइन फोर ये लिखूं तो इस टू साइन टू ए कॉस्ट टू है पचास ओ फॉमुले बना सकते हैं क्योंकि केबल हाफ एंगल ही वो रहा है वो डबल और हाफ में चल रहा है ठीक है दूसरा केस ये इसके ये वाला फामुला यूज होता है और ये वाला फामुला यूज होता है ये दोनों फामुले कम यूज होते हैं लेकिन ये दूसरे परीके से बहुत यूज होते हैं तो मैं इस पेचली उसे लिख रहा हूं 20 नंबर फामुला कैसे यूज हो रहा है इस सब्सक्राइब करना होगा या आपको दिखेगा कि उसने ऐसा लिख दिया सब्सक्राइब करना है जातर यह लिखा हुआ आएगा मतलब मैं आपसे पूछू कि वाट इस वन प्लस कॉस एटे तो वाट इस वन प्लस कॉस एटे तो एटे से अपकर रहे हैं तो एटे से हाफ होगा फोरे में आएंगे तो मैं यह कोईश करें ठीक है ऐसे यूज होते है तो पहले तो फामले याद हो तब यूज हो ठीक है इसी का यूज करके फामले वन प्लस साइन टुए और वन माइनस साइन टुए और बना दी गए गए साइन टुए क्या आपको मैं यह लिखूं तो चलेगा क्या साइन प्लस कॉसे प्लस साइन का होल स्क्वार एंड कॉसे माइनस साइन का होल स्क्वार एंड क्या यह समझ में आता है cos A plus sin A का whole square क्या होगा A plus B का whole square it is cos square A plus sin square A this is 1 and plus 2 cos A sin A 2 cos A sin A is sin 2 A इसको अगर हम open करें LHS को open करें तो यह बनेगा cos square A plus sin square A और plus 2 cos A sin A तो यह हो जाएगा 1 और 2 sin A कोई से is sin 2 है कम अगरा है देखते हैं इससे नहीं चलेगा लिख लें लिख लें बच्छों ठीक है कुछ कोश्चन करते हैं पुराने और नए 3-4 कोश्चन लेते हैं गनिश का आते ही क्यों है गनिश ऐसा दोने ही है क्या कर सकते हैं किसी का सरनेम यूज कर लेंगे तेरा सरनेम यूज कर लें इसका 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 सरनेम यूज कर लेंगे जैसे उसमें भी एक बच्चा आता है सारे बच्चों की नाम याद होगा है उसका सरनेम ही याद रहता है डॉपर वेच में त्रिपाड़ी जी तो वो त्रिपाड़ी जी रह गया हूँ आते से एक ही 47 चलाई है अपने है ना अब इच्छी है लिखने की है अब दो क्या खीकी कर रहा है यार इसा क्या है असनी का यहाँ पर कुछ अगरो क्या क्या यहाँ है यहरो कि अ. झाओ का तू कुछ नहीं लिख रहा, लिख लिया, पक्का पूरा लिख लिया, तुक नहीं है, तुक नहीं लिख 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 लिखना, हाँ, cos A y to होगा, ब्लकुम, कोई अंबग नहीं है, यहीं बहर करना है? भोगा कैसे? देखो एक बात और सीघो, बहुत इजी वे है, अगर summation, addition या subtraction में कुछ angle वगर आएं या angle में 2 theta, theta, 3 theta ऐसा भी आ रहा हो तो हमेशा ये सबसे पहले consider करना कि 2 angle का sum remaining 2 angle के sum के बरावर आ रहा है क्या ये 2 angle का subtraction remaining 2 angle के subtraction के बरावर आ रहा है क्या क्योंकि हम sin c plus sin d लगाएंगे उसमें क्या होता है c plus d by 2, c minus d by 2, 2 angle का addition, divide by 2 या 2 angle का subtraction, divide by 2, अगर वो same आ रहा होगा pair wise, तभी वो common निकलेगा और तभी remaining cancel होगा पता नहीं समझना आ रहा है कि नहीं, ठीक है तो यहाँ पर ये angle और ये angle का sum, इस angle और इस angle के sum के बरावर है साइन 1, साइन 7 के साथ लें, और साइन c plus sin d लगा है और साइन 3, साइन 5 के साथ लें, और साइन c plus sin d लगा है हाँ, साइन c plus sin d लगा है, दो बार साइन c plus sin d लगे है, इन दोनों को लें इन दोनों को लें, reason सामझना आ रहा है है ना ऐसे ही कॉस C प्लस कॉस D इसको ले और कॉस C प्लस कॉस D इसको ले बनाए हाँ मैं इसमें कोई multiple वाले formula यूज ने कर रहा हूँ अभी आज नहीं करा रहे हैं अपना उसके question अपको यह पुरान ही याद हो जाएं पहला और आखरी लिया और उसमें sin 1 degree plus sin 7 degree plus sin 3 degree plus sin 5 degree by cos 1, cos 7, cos 3, cos 5, sin C plus sin D 2 sin C plus D by 2 into cos C minus D is minus 6 by 2, 2 sin C plus D by 2 into cos C minus D by 2, cos C plus cos D 2 cos C plus D by 2 cos C minus D by 2 plus 2 cos C plus D by 2 into cos C minus D by 2. So that is nothing but 2 common लेकर जाएगा, यह हो गया sin 4 degree, cos minus C, cos C होता है तो cos 3 degree plus sin 4 degree, cos 1 degree. cos 4 degree, cos 3 degree, cos 4 degree and cos 1 degree. sin 4 numerator से common है, cos 4 denominator से common है, so sin 4 degree, it is cos 3 degree plus cos 1 degree by cos 4 degree cos 3 degree plus cos 1 degree. ये पुरा गैंसल, तो इस 10 4 degree equal to 10 theta, so theta will be 4 degree, तो समें theta पुट होगा, sin c minus sin d क्या, 2 sin c minus d is 20 theta by 2 into cos c plus d by 2, or sin c plus sin d, 2 sin c plus d by 2, 26 होगा, or cos c minus d, it is 12 theta by 2, 2, 2 कड़ गया, ये 10 theta ये भी कड़ गया, बच गया, cos 13 theta by cos 6 theta, agree, now cos 13 theta की value रखो, तो 13 pi by 19 by cos 6 pi by 19, now what, theta 1 plus theta do, कितना हो रहा है, 19 कड़के pi आ रहा है, theta 1 plus theta 2, if theta 1 plus theta 2 pi, then cos theta 1 equal to minus cos theta 2, तो मैं बड़े एंगल को छोटे में गनवर्ट कर लेता हूँ, मतला इसकी अगे मैं लेख सकता हूँ, minus cos 6 pi by 19, लेख सकता हूँ न, क्योंकि theta 1 plus theta 2 अगर pi है, तो cos theta 1 equal to minus cos theta 2, again this is cos 6 pi, हम यूज करते ही रहेंगे, अब आप जितनी जल्दी याद कर लें, आपको दिखाई देने लगेंगी वो चीजे, इसका कोई और तरीका नहीं है, यह अल्यब्रा है, यह effort मांगता है, आपको effort लगाने ही पड़ेंगे, समय निकालो, अपनी busy life से थोड़ा समय निकाले, formulae याद करें, ठीक है आज के लिए, कितने होगा है formulae, किन लिए है रहा, हाँ, 23 formulae है, ठीक है, कल तक 12 थे, 9 add हुए है, ठीक है, इस मैं 4-5 add होंगे बस,